नारी अगर पती का नाम लेती है तो उसकी आयू तिल भर की छिर्ण होती ही चली जाती है कितना तिल भर इसका अंद पुराण में लिखा है तिल भर की आयू छिर्ण होती ही चली जाती है नारी जेश्ट पुत्र का नाम लेती है हाँ जेश्ट में अगर बेटी है तो उसका न तुम दुनिया का सारा सपोर्ट कर दो, तुम चाहे अपनी प्रापटी बड़े बेटे के नाम कर दो, तुम चाहे पुरा दुनिया भर का सुख अपने बेटे के साम निला कर खड़ा कर दो, तो भी अगर मा अपने बड़े पुत्र का नाम बार बार लेती है, तो वो पुत्र या तो तन से या मन से या धन से भुकी ही निलेगा वो सुख नहीं पास और जिन जिन के घर में बड़ा पुत्र हो और पड़े पुत्र का नाम आप माताई लेती हो तो उसकी दाशा जरूर देख लेना एक बर हो कफा गलत नहीं कह सकती इसकन कुराण कभी गलत नहीं जा सकती आपके घर में भी अगर बड़ा पुत्र हो और पुत्र का नाम अगर आप ले रहे हो यह जरूर है अगर बेटी बढ़ी है उसके बाद पुत्र बड़ाये तो वो जेश्ट नहीं माना जाए ज्यान रखना जेश पुन ही दिखनी इस को जीवन में अजीगे कर कर दे माले और कर दे अदर το सक्राइट का नाम अभाई तो अधने आधकी उसको जीवन में सुख नहीं मिल सकता कुछना एक तो चीजसे वु कि रहे चाहे वो पच्चो से रहे, पतनी से रहे, परिवार से रहे, कुटुम्ब से रहे, वेपार में रहे, भुसाय में रहे, हाफिस में रहे, चाहे अपने शरीर से रहे, पर दुख तो उसके भागे में थोड़ा लिखा ही रहे और जो चीज वेद्वियाज जी ने बर्णन कर दी माराज उसका प्रमान आप खुद भी अपने घर में देखो कि सही है कि गलत है जिस जिस घर में बड़ा पुत्र हो और मा उसका नाम बारवार लेती हो बारवार लेती हो उस पुत्र की दशा देखिएगा तन मन और धन तीन तरह से इसलिए निवेदन करूँगा मेरी माताओं से आपका प्रेम बहुत है क्योंकि आपका बेटा बढ़ा है आपका पुत्र बढ़ा है आपका बहुत प्रेम है और बेटे का मी माता के पती बहुत प्रेम है पर उस प्रेम में तुम्हारा जो संबोधन है बार बार नाम लेने का उससे उसको तकलिफ हो सकती है इसलिए निवेदन है मेरे कृष्ण का नाम कृष्ण था पर येशुदा कभी कृष्ण नहीं बोली है कभी नहीं येशुदा कभी कृष्ण नहीं बोली है कन्वा करती थे, आपके बेटे का नम कुछ भी आप उसको नाम से मत पुकारो, उसका नाम चेंज कर तो थोड़ा सा बतल दो, आप उस नाम से उसको पुकारना प्राइब है, आप जो भी बोलना चाहिए, आपके दिल की बात है, तो आपके पुतर से आप क्या बोल सकते हैं। मेरी कोशल्या मैया, राम को केवल राम ही कहती थी, केकई राधाव कहती थी, सुमित्रा रग्वु कहती थी, पर कोशल्या नाम नहीं बदल दो, और जेश्ट पुत्र थे राम, बड़े थे, बड़े हुए, बन जाना पड़ा, लोट कर आये, धोबी की वार्था सुनकर सीता का परित्याग करना पड़ा, समय आया, लच्मन का त्याग करना पड़ा, और समय आया, तो ये शरीर को ही सर्यू में छोड़ना पड़ा, कहां से, इसकंद पुराण करती है, पती का नाम अगर नारी ले रही है, तो तिल तिल भर उसकी उमर घट रही है, पर ना जाना मताओं को इससा क्या है, कि आज के फैसन हो गया, ए राग हो, इधर राग हो गया, नाम लेने में तिल भर किया यू गट रही है, जेश्ट पुत्र का नाम लेने में, उसकी सम्रद्धी, उसका जो वेभव है, उसका जो सुख है, वो घट रहा, तीसरा, जिस गुरु से गुरु मंतर लिया है, गुरु दिख्छा लिया है, जिस गुरु से आपने गुरु मंतर का इस्मरण किया है, जिस गुरु से आपने गुरु मुख हुए है, जिस गुरु से आपने गुरु मंतर लिया है, आपने अगर मंतर ले लिया, चार जगाँ पर बात निकले कोई पूछ भी ले कि आपने गुरु मंतर किस से लिया तो बता दो भईया हम तो वाँ गए थे वहां का जो गुरु जी है उनसे हमने गुरु मंतर लिया वही हमारे गुरु नाम का इस्मर्ण ना करते हूं उसकी पहचान बताने का प्रयास पर वो ऐसे वो वेसे वो वहां रहे थे उसका इस्मर्ण गुरु का नाम लेने से क्या जाता है महाराज शास्त्र कहता है गुरु जिसने मंतर दिया उसका नाम मतलो गुरु ने जो मंतर दिया उसका नाम जो, बहुत ध्यान देना मारा, दुनिया के लोग गुरु का नाम लेकर बेटे हैं, उन गुरु जी से मंत्र लिया था तो उनी का नाम लिया जाए, शिरी एमान जी, ये मान जी, अरे क्या नाम लेना? क्या नाम लेकर? हमें गुरु का नाम नाम नहीं है, यातना, हमें गुरु मंत्र यातना, जो गुरु ने मंत्र लिया, उसका इसमान करती है, क्या होता है? इसकंद पुरान करती है, जब माला जपने के लिए बेटते हैं, तो गुरु का श्री विग्रह तुमारे सामने होना च इसका इसमर्ण हम बालबार अबर गुरू के नाम अब हम बारवर की नाम लेते हैं जिसे मंत्र एक है में इसका नाम बार बूर ले यह वह हमारे घर में महारज शन्ती टिकती नहीं है थोड़ा सा र Ihnen थ्लेश ठोड़ा बढ़ा रहता अला तमारे परिवार क्वार की ढिंदा करता हो … कली नर्क में ज़ाँ है बील्कूल क्याँ चुर्रान अमें नर्क मे से 24 नर्क निंदा के से ए केवल निंदा सुनना, और निंदा करने वाला, तो केवल्जार नरख में गिर्ता है क्यों चार नरग में जिन था टो पूच़ा नंदा करने वाले को ज्यादाब लगता है नई उसको कम लगता है जिसके दो पदोसके पाब दूर रहे हैं इसके जिसके नंदा हो रही हुए तो जिन्दा करने वाले को तो भगवान इसलिए पेदा करा क्योंकि तू पाप दोएगा तो इसलिए उसको चान लगा और जो सुन रहा है अरे बोलो तो जम के उसको 24 निविदन करूँगा जिसकी किड़नी गरबड़ हो गई हो जिसका लीवर गरबड़ हो गया हो जिसको डाइलेसेश चल रहा हो और छूट नहीं रहा हो बेकुंट चतुर्दशी के दिन नदी के घाट पर नदी तलाग सरोवर कुमा बावडी जो हो उसके तट पर चौधा दीप लगा कर पीपल के पत्ते पर शहद डाल कर और उसमें एक काली मिर्ची शंकर जी का नाम डाल कर बोलकर उसमें चड़ा दें उसी पत्ते की काली मिर्ची थोड़ा सा शहर घाट पर डाल दें और उस पत्ते को घर पर लेकर रहा हैं जिसको डाप्टर ने कर दिया डाले से सोगा किट्न लीवर गवर हो रहा हैं बेकुंट चतुर्दशी के दिन रातरी को चौधा दीप लगा कर जब घाट से आएं जिस ब्यक्ति को रोग है बिमारी है उसको पत्ते समय चटा दें और फिर जाकर आप आठ दिन दस दिन बाद जाच करवाओं आपको उसका फल पर अप्त हो जाए और विश्वास रख कर क्योंकि हरी और हर मिलन कोई साधर्ण नहीं है बेकुंट चतुदशी का हिंदू धार्मता एक एक तहवार जो हमारे भगवान शिम ने निर्मित किया है शंकर ने जिन वारों को बनाया तहवारों को बनाया तिथियों को बनाया घड़ी और पल बनाए शिव महापुराण में सब लिखा है कि एक एक पल एक घड़ी एक तीर्थ का ए हमारे अट्यवारों का हीथीयों का वारों का नप्षत्रों का ये शंकर ने करआ ये कुछ सह नहीं कि कि सहाज ता नहीं है श्री शिवार नमस्तु पुखम हम सब्सक्राइब करें हमारे चलिए पाइस प्लैक्ट श्री शिवार नमस्तु पुखम हम